बिग बॉस 17 के घर में आए दिन हंगामा देखने को खूब मिल रहा है अंकिता लोखंडे और उनके पती विक्की जैन के बीच खूब जगड़े दिख रहे हैं वहीं लेटेस्ट एपिसोड में अंकिता ने मुनवर से विक्की को लेके तमाम तरह की बाते की देरसल विक्बास का 17 सीजन खबरों में बना हुआ है सलमान खान के इस मोस्ट कंटोवर्शियल शोव में कंटेस्टेंट के बीच खूब लड़ाई देखने को मिल रहे है वहीं सीजन में सेलेप्स, कपल, अंकिता लोखंडे और विक्की जैन लोगों का ध्यान अपनी और आकर्शित कर रहे हैं आकुबतादे इस पूरे शोव के मास्टर माइंड विक्की जैन बने हैं उनकी और अंकिता की लगातार हो रही लड़ाईयां भी सुर्खियां बटोर रहे हैं कई बार अंकिता को विक्की से हुए जगड़े के बाद रोते भी लगते भी देखा जा रहा है महीं लेटेस्ट एपिसोड में पवित रिष्टा फेम एक्ट्रेस अंकिता को कंटेंस्टेंट मुनवर फारुकी को बताया कि उन्हें कौन सी आते विक्की की पसंद नहीं आती अंकिता मुनवर फारुकी के साथ गार्डन एरिया में टेहलती दिखती हैं इस दोरान लोखंडे और मुनवर नोटिस करते हैं कि विक्की जैन रिंकू धवन के साथ बेजी हैं इस पर विक्की की ओदेखते हैं अंकिता कहती है कि कीड़ा है विक्की कीड़ा वो रहती है ना जू हो जाती है इतना दर्द देता है कभी कभी मेरे को ऐसे निकाल के ऐसे फेक दोंगे अंकीता कहती नजर आती है कि इसको कोई टॉपिक मिल जाएना इतनी बात कर सकता है ये मेरा और विक्की का कभी जगड़ा हो जाए ना घर पर ऐसा लगता इससे अच्छा तो मत हो भगवान मैं बरदास ही नहीं कर सकती विक्की की आवाज उस टाइम पर यह इतना ज्यान देता है बता दें कि विक्की जैन और अंकिता के बीच बार-बार लडाईया हो रही है विक्की हमेशा अंकिता पर चिलाते नजर आते हैं यहां तक कि नेशनल टीवी पर विक्की ने अंकिता को फटकार लगा कर कहा कि यह बहुत घटिया है सिंदगी में कुछ तो दिया नहीं पीस आप माइंड तो दे दे मुझे शर्म आती है यह तुमारा सबसे बुरा साइड है जो मैंने कभी नहीं देखा